Hello student, आज मैं आपको सिखाने जा रही हूँ lesson number 10 bank and simple interest. तो पहले मैं आपको इसका फॉर्मूला बता रही हूँ कि उस फॉर्मूला को समझने के बाद आपको एकदम इजी हो जाएगा आगे सम सॉल्व करने को। तो चलिए पहले फॉर्मूला समझ लेते हैं। प्रिंसिपल यानी पी 25,000 रुपीज दिया है, आर यानी रेट ऑफ इंटरेस्ट जो हर एक बैंक का अलग होता है वो 8% दिया है, टी यानी समय कितने टाइम के लिए आपने दिया है बैंक को डिपॉजिट किया है, तो ये 3 इयर्स टाइम बता रहा है। तो हमें यहाँ पे मिसिंग क्या है, आई हमें मिसिंग है। तो आई यानी हमें इंटरेस्ट निकालने का है कि बैंक हमें 3 इयर्स के लिए अगर हमने 25,000 रुपीज हमने डिपॉजिट किया है तो उस पर से हमें इंटरेस्ट कितना मिलेगा। तो चलिए आई निकालने का फॉर्मूला क्या है, total interest means I, total interest is equal to होता है P multiply R multiply T upon 100। तो पी यहाँ पर हमारा है principal, R rate of interest, T यानी टाइम अपॉन 100। तो पी हमने लिखा है 25,000, आर की जगह 8, टी की जगह हमें लिखना है 3 अपॉन 100। अब हमें यहाँ पे क्या करना है कि जो 100 से है दो जीरो यहाँ पे दो जीरो कट जाएगा, तो हमारा कितना बचा यहाँ पे 250 बचा। 250 मल्टीप्लाई 8 मल्टीप्लाई 3 अपॉन, सॉरी अपॉन ये कट हो गया है, तो 250 मल्टीप्लाई 8 मल्टीप्लाई 3 इन सबको हमने मल्टीप्लाई किया तो हमारा कितना आया, 6000 रुपीज आया। तो ये हमारा स्टूडेंट क्या है, 6000 आई यानी टोटल इंटरेस्ट हमारा निकला है। 3 इयर्स के लिए अगर हमने डिपॉजिट किया है तो हमारा इंटरेस्ट रेट कितना आएगा, 6000 रुपीज आएगा। तो स्टूडेंट आप ये समझ गएंगे अच्छे से, आपको ये फॉर्मूला खाली आपको ध्यान में रखना है ये लेसन समझने के लिए, आगे हर एक सम सॉल्व करने के लिए ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, P multiply R multiply T upon 100, ये इंटरेस्ट रेट निकालने का फॉर्मूला है। स्टूडेंट Pratice Set 40 है। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, if Rihana deposit 1500 rupees in the school fund at 9 PCPA for 2 years, what is the total amount she will get. देखिए स्टूडेंट यहाँ पे बताया कि रिहाना ने अगर डिपॉजिट किया है 1500 रुपीज जो है स्कूल फंड के लिए उसने डिपॉजिट किया है और उस समय रेट ऑफ इंटरेस्ट बैंक का है 9 PCPA और टाइमिंग दिया है 2 इयर्स, 2 साल के लिए उसने डिपॉजिट किया है। तो what is the total amount she will get, तो अगर वो 2 इयर्स के बाद वो बाद में उसको कितना बैंक इंटरेस्ट देगी, तो हमें आई निकालना है। तो स्टूडेंट चलिए इसको हम करते हैं। देखिए स्टूडेंट पी हमारा यहाँ पे दिया है 1500, तो पी हमारा है 1500 रुपीज और हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो 9 है, टाइम टी मीन्स टाइम दिया है 2 इयर्स, तो यहाँ पे हमें आई निकालना है, आई हमारा क्वेश्चन है। तो आई निकालने का फॉर्मूला स्टूडेंट मैंने आपको बताया है, P multiply R multiply T upon 100।
तो अब हम सबको नंबर्स को यहाँ पे सेट कर देंगे। P हमारा 1500 है तो P की जगह 1500 हमने लिखा है। मल्टीप्लाई R, R हमारा कितना है 9 है तो हमने 9 लिखा है। T की वैल्यू है 2 तो 2 लिख दिया है हमने अपॉन 100। स्टूडेंट देखिए अब हमने सब वैल्यू को हमने रख दिया है यहाँ पे। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे हमारा दो जीरो दो जीरो यहाँ पे कट गया। अभी हम क्या करेंगे, बाकी जो ऊपर के नंबर है उनको हम सिंपल तरीके से हमें खाली मल्टीप्लाई कर देने का है। तो 15 मल्टीप्लाई 9 मल्टीप्लाई 2, अगर हम इसको सबको मल्टीप्लाई कर देंगे तो अभी हमारा आ जाएगा I is equal to आ गया 270, 270 रुपीज आ गया है। तो अब हमें अमाउंट निकालने का है कि अमाउंट वो कितना बैंक उसको देगी। तो amount is equal to P plus I. तो P हमारा प्रिंसिपल यानी fifteen one thousand five hundred plus I हमने निकाला है 270। ठीक है स्टूडेंट, अभी इसको सीधा हमें प्लस कर देने का है। सीधा हमने इसको प्लस किया तो हमारा कितना आ रहा है टोटल 1770। ठीक है स्टूडेंट, तो देखिए स्टूडेंट रिहाना ने जो हम फिफ्टीन वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड जो डिपॉजिट किया था 2 इयर्स के लिए, तो उसको इंटरेस्ट कितना मिला, इंटरेस्ट मिला है two seventy, two seventy rupees interest मिला है। तो उसको यही अमाउंट बाद में कितना मिलेगा 2 इयर्स के बाद 1770 रुपीज बाद में उसको मिलेगा। तो आंसर ये हमारा हो गया Rihana will get rupees 1770। देखिए स्टूडेंट P हमारा यहाँ पे दिया है 1500, तो P हमारा है 1500 रुपीज और हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो 9 है। टाइम T मीन्स टाइम दिया है 2 इयर्स। तो यहाँ पे हमें I निकालना है, I हमारा क्वेश्चन है। तो I निकालने का फॉर्मूला स्टूडेंट मैंने आपको बताया है, P multiply R multiply T upon 100। तो अब हम सबको नंबर्स को यहाँ पे सेट कर देंगे। P हमारा 1500 है तो P की जगह 1500 हमने लिखा है। मल्टीप्लाई R, R हमारा कितना है 9 है तो हमने 9 लिखा है। T की वैल्यू है 2 तो 2 लिख दिया है हमने अपॉन 100। स्टूडेंट देखिए अब हमने सब वैल्यू को हमने रख दिया है यहाँ पे। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे हमारा दो जीरो दो जीरो यहाँ पे कट गया। अभी हम क्या करेंगे, बाकी जो ऊपर के नंबर है उनको हम सिंपल तरीके से हमें खाली मल्टीप्लाई कर देने का है। तो 15 मल्टीप्लाई 9 मल्टीप्लाई 2, अगर हम इसको सबको मल्टीप्लाई कर देंगे तो अभी हमारा आ जाएगा I is equal to आ गया two seventy, two seventy rupees आ गया है। तो अब हमें अमाउंट निकालने का है कि अमाउंट वो कितना बैंक उसको देगी। तो amount is equal to P plus I. तो पी हमारा प्रिंसिपल यानी fifteen, one thousand five hundred plus I हमने निकाला है टू सेवेंटी। ठीक है स्टूडेंट, अभी इसको सीधा हमें प्लस कर देने का है। सीधा हमने इसको प्लस किया तो हमारा कितना आ रहा है टोटल वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड सेवेंटी। ठीक है स्टूडेंट, तो देखिए स्टूडेंट, रिहाना ने जो हम फिफ्टीन वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड जो डिपॉजिट किया था टू इयर्स के लिए, तो उसको इंटरेस्ट कितना मिला, इंटरेस्ट मिला है two seventy, two seventy rupees interest मिला है। तो उसको यही अमाउंट बाद में कितना मिलेगा टू इयर्स के बाद, one thousand seven hundred and seventy rupees बाद में उसको मिलेगा। तो आंसर ये हमारा हो गया, Rihana will get rupees one thousand seven hundred and seventy. Student second question में आपको बता रही हूँ कि जेठालाल ने एक हाउसिंग लोन लिया है, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड का वो लोन है, जो कि रेट ऑफ इंटरेस्ट बैंक का टेन है और टाइम पीरियड है फाइव। तो हमें ये निकालना है कि ईयरली उसको कितना इंटरेस्ट उसको लोन का पेड करना है और फाइव इयर्स के बाद वो टोटल अमाउंट कितना रिटर्न करेगा। तो चलिए मैं स्टार्ट करी। पी हमारा यहाँ पे है two lakh fifty thousand, R ten है, टी हमारा फाइव है। तो इसमें स्टूडेंट हमें क्या करना है कि वैसे ही हमें पहले आई निकालना है, रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालना पड़ेगा। तो आई का फॉर्मूला हम लिख रहे हैं यहाँ पे, I is equal to P multiply R multiply T upon hundred. तो I is equal to P हमारा जो अमाउंट है two lakh fifty thousand multiply R हमारा टेन है, टी हमारा है फाइव अपॉन हंड्रेड। तो स्टूडेंट यहाँ पे यहाँ पे दो जीरो दो जीरो यहाँ पे कट गया, तो हमारा कितना बचा two thousand five hundred multiply ten multiply five. ठीक है स्टूडेंट, तो अब इन तीनों को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा इंटरेस्ट आ गया one lakh twenty five thousand rupees. Student लेकिन ये हमारा टाइम ऑफ पीरियड फाइव इयर्स का है, हमने ये फाइव इयर्स का निकाला है हमने, ठीक है। तो फाइव इयर्स में हमको इतना इंटरेस्ट आएगा, लेकिन हमें हमें ईयरली भी निकालना है।
ईयरली निकालना है। तो हमें ईयरली निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसको हम 5 से डिवाइड कर देंगे। तो 1,25,000 डिवाइड बाय 5, तो हमारा ईयरली आ जाएगा। अब हम इसको डिवाइड कर देंगे तो हमारा आ गया 25,000, मतलब कि हमें ईयरली हर साल हमें 25,000 हमें इतना हमें इंटरेस्ट आएगा देने के लिए। अब हम अमाउंट हम पूरा हम निकालेंगे कि अमाउंट हमें कितना देना पड़ेगा। तो A is equal to P plus I। तो P हमारा हमने कितना लोन लिया था, 2,50,000, तो 2,50,000 रुपीज प्लस I। I हमें पूरे 5 इयर्स का हमें बताना है, यहाँ पे ईयरली का नहीं हमें ऐड करना है। तो 5 इयर्स का है 1,25,000, तो हम वो लिखेंगे 1,25,000, ठीक है। अब हम इन दोनों को प्लस कर देंगे, ऐड हमने कर दिया तो हमारा आ गया 3,75,000। तो हमारा आंसर हो गया student, Jethalal, Jethalal will return a total amount of rupees 3,75,000 to the bank. Student third question मैं आपको अभी सिखाने जा रही हूँ। श्रीकांत उसने डिपॉजिट किया बैंक में, प्रिंसिपल है 85,000, 85,000 उसने बैंक में डिपॉजिट किया है और रेट ऑफ इंटरेस्ट है 7 है और टी है 2.5 ईयर्स, इसका मतलब होता है 2.5 ईयर्स। तो इसको हम शॉर्टकट में पहले हम इसको यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं क्योंकि आगे हमें इजी पड़ेगा इस मेथड से करने पे। 2.5 को हम ये जो लिखा है 2.5 ईयर्स, इसको हम शॉर्ट करके 2.5 लिख सकते हैं 2.5 ईयर्स को। तो ये हो गया टी हमारा 2.5 हो गया। आगे हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो I is equal to P multiply R multiply T upon 100 है। तो P जो है हमारा 85,000 रुपीज़ है, तो 85 हम लिखते हैं P की जगह पे। R हमारा रेट है 7 एंड T हमारा है 2.5, ठीक है। तो हमने यहाँ पे 2.5 लिख दिया अपॉन 100। अब स्टूडेंट यहाँ पे जो 2 पॉइंट है डेसिमल आ रहा है, इसको हटाने के लिए हम क्या करेंगे, 1 यूनिट के बाद में है तो इसको हम हटा देंगे और यहाँ पे आ गया हमारा 10, ठीक है। ये डेसिमल हट गया है तो उसकी जगह नीचे 10 आ गया है। तो अब हम क्या करेंगे, दो जीरो यहाँ पे दो जीरो कट गए, 1 0 1 0 यहाँ पे कट हो गया। तो अभी हमारा बचा 85 मल्टीप्लाई 7 मल्टीप्लाई 25, तो इसको हमें मल्टीप्लाई कर देना है। तो मल्टीप्लाई करने के बाद हमारा जो इंटरेस्ट है वो आ रहा है rupees 14,875। ठीक है, तो स्टूडेंट ये हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट निकल आ गया 14,875। तो आंसर हो गया Shrikant will receive rupees 14,875 at the end of the period. तो देखिए स्टूडेंट यहाँ पे तो श्रीकांत ने टू एंड हाफ इयर्स के लिए जो डिपॉजिट किया था उसके, अ, बैंक ने उसको इंटरेस्ट दिया है आफ्टर पीरियड 14,875। स्टूडेंट फोर्थ क्वेश्चन में आपको सिखा रही हूँ अभी। पी हमारा यहाँ पे प्रिंसिपल जो दिया है 5,000 रुपीज दिया है, टी टाइम दिया है 4 इयर्स का, आई दिया है 1,200 एंड आर नहीं दिया, आर मिसिंग है, आर हमें निकालना है। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें यहाँ पे फाइंड आउट करना है। तो फॉर्मूला तो वही हमें लगाना है, I is equal to P multiply R multiply T upon 100। तो आई हमें दिया है तो आई का वैल्यू हम लिखेंगे 1200। आई का वैल्यू जो दिया है वही रहेगा 1200 is equal to P, P दिया है 5000 मल्टीप्लाई आर नहीं दिया है तो आर की जगह हम वही लिख देंगे एंड टी दिया है 4 अपॉन 100। तो अभी हमें स्टूडेंट यहाँ पे क्या करना है, हमें दो जीरो यहाँ पे दो जीरो यहाँ पे कट गया है पूरी तरीके से। अभी यहाँ पे बचा है 50 मल्टीप्लाई 4, तो 50 मल्टीप्लाई 4 करेंगे तो हमारा आ रहा है 200। ठीक है स्टूडेंट, देयरफॉर 1200 इज इक्वल टू यहाँ पे हो जाएगा 200, आर मल्टीप्लाई 200 होगा स्टूडेंट। तो अभी हमें आर निकालना है, तो आर जो है वो हम बाहर ले लेंगे, आर इज इक्वल टू हो जाएगा अभी 1200 मल्टीप्लाई ये जो नंबर है 200 ये पलट के यहाँ पे अपॉन में आ जाएगा डिवाइड में, तो 1200 अपॉन 200। ठीक है, तो अभी ये यहाँ पे दो जीरो दो जीरो कट गया, तो आर हमारा हो गया है टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, तो आर हमारा आ गया है 6। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारा आ गया है 6%। ठीक है स्टूडेंट, तो ये हमारा रेट हमने निकाल लिया है, 6 आ गया है रेट। अब स्टूडेंट देखिए अभी इसी में आगे कंटिन्यू किया है कि अगर पी प्रिंसिपल अगर 15,000 हो जाता है तो बाकी सब वही सेम सिचुएशन पे इंटरेस्ट कितना होगा तो वो हमें निकालना है। तो हमें वही फॉर्मूला लगाना है, I is equal to P multiply R multiply T upon 100। तो I is equal to P, अगर पी अगर चेंज हो गया, पी हमारा चेंज हुआ है 15,000 हो गया है, तो हम 15,000 लिखेंगे, मल्टीप्लाई आर, आर हमारा है, हमने यहाँ पे आर निकाला था 6, 6 मल्टीप्लाई टी, टी हमारा है 4, तो 4 हमने लिखा अपॉन 100। ठीक है स्टूडेंट, अब यहाँ पे हम वैसे ही कटपिट कर देंगे, दो जीरो यहाँ पे दो जीरो कट गया है, तो बचा कितना 150 मल्टीप्लाई 6 मल्टीप्लाई 4। तो इन सबको अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आ रहा है रुपीज 3600। तो हमारा इंटरेस्ट जो है निकल गया है 3600। स्टूडेंट, अब ये जो नेक्स्ट है फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है, if Pankaj deposit 1,50,000 rupees in a bank at 10 PCPA for 2 years, what is the total amount he will get from the bank. तो स्टूडेंट वैसे ही करना है इसमें कि अगर पंकज ने डिपॉजिट किया है इतना बैंक को पैसा 10, अ, परसेंट के हिसाब से, 10 पीसीपीए के हिसाब से 2 इयर्स के लिए, तो उसको बैंक से कितना इंटरेस्ट मिलेगा। तो ये आप इसको सॉल्व कीजिए, वही फॉर्मूला लगाना, I is equal to P multiply R multiply T upon 100। तो उसको सॉल्व कीजिए और कमेंट्स करके बताइए कि आंसर आपका क्या आ रहा है। और स्टूडेंट ये आपको वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो अपने फ्रेंड्स लोग के साथ में शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।